Hello my dear students, welcome back our AR academy Panki YouTube channel. और आज हम लोग करने वाले हैं चैप्टर नंबर 11 class 8 का जो history है उसका हम लोग चैप्टर नंबर 11 करने वाले हैं। ये class 8 का history है और ये आपका सबसे लास्ट चैप्टर है history का। ये आपका एकदम डिट्टो पूरा full to full completed last chapter है। जिनको भी history का पूरा वन टू एलेवन तक लास्ट चैप्टर तक देखना होगा वीडियो, वो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहाँ पे history के नाम से प्लेलिस्ट होगा, उसमें आप इन कीजिएगा, उसमें टोटल आपको फुल कंप्लीटेड मिल जाएगा। और जो लोग अभी तक हमारे वीडियो पे नए हैं वो वीडियो को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों तक शेयर कर दें। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। इसमें सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, यानी कि जो भी खाली स्थान है उसको भरना है। सबसे पहला, आयरलैंड में हॉकी को खाली स्थान के नाम से जाना जाता था। आयरलैंड के अंदर हॉकी को किस नाम से जाना जाता था? तो आयरलैंड के अंदर हॉकी को हर्ली के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? हर्ली। अगला क्वेश्चन टू है, हॉकी को ओलंपिक में खाली स्थान शामिल किया गया, यानी कि हॉकी को ओलंपिक में कब शामिल किया गया था? हॉकी को ओलंपिक में उन्नीस सौ ईस्वी में शामिल किया गया था। अगला है ग, खाली स्थान झारखंड की पहली महिला अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खिलाड़ी है। कौन सी ऐसी महिला है जो झारखंड की और सबसे पहली अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी बनी है? इसका आंसर हो जाएगा सावित्री पूर्ति। सावित्री पूर्ति। अगला क्वेश्चन है घ, एम्स्टर्डम ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम के कप्तान खाली स्थान थे, यानी कि एम्स्टर्डम जब ओलंपिक हो रहा था तो उस समय भारतीय हॉकी टीम के कप्तान कौन थे? इसका आंसर हो जाएगा जयपाल सिंह मुंडा। क्या हो जाएगा? जयपाल सिंह और मुंडा यहाँ पे लिख दिए ना, जयपाल सिंह मुंडा थे। अगला है सबसे लास्ट अंग, मास्को ओलंपिक टीम में झारखंड के खाली स्थान शामिल थे। उत्तर हो जाएगा सिलवानुस डुमडुम। सिलवानुस डुमडुम ये शामिल थे। इसके बाद चलते हैं हम लोग आगे। अगला दूसरा प्रश्न क्या कहता है, निम्न प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में लिखिए। बोलता है कि जो भी प्रश्न है उसका उत्तर आपको संक्षेप में बताना है। सबसे पहला है, कलकतिया स्टिक कैसे तैयार होती थी, यानी कि कलकतिया जो स्टिक होती थी वो कैसे तैयार होती थी। उत्तर देखिए, बांस एवं केंद्र की लकड़ी का प्रयोग हॉकी स्टिक बनाने में किया जाता था। बांस की गोलाकार जड़ों को छील छाल कर गेंद बनाया जाता था। बांस की जड़ के पास प्राकृतिक रूप से हॉकी स्टिक की तरह टेढ़ा होता था। के यहाँ पे गेंद होगा ना, गेंद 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 की डॉली के आगे आग पर सेंक कर उसे आगे के हिस्से को टेढ़ा करने के लिए ज़मीन में गाड़ दिया जाता था और शेष हिस्से को रस्सी से खींचकर झुकाते हुए किसी भारी पत्थर में बांध दिया जाता था। लगभग तीन सप्ताह तक ऐसी स्थिति में रखने पर वह हॉकी स्टिक बन जाता था। इसे कलकतिया स्टिक कहा जाता था। कलकतिया स्टिक क्या है दोस्तों? तो कलकतिया स्टिक जैसे आप लोग हॉकी का देखें, हॉकी खेलने वाला स्टिक, उसी को कलकतिया स्टिक कहा जाता था, जो कि बांस से बनाया जाता था, क्योंकि जो उसके जड़ें होती है अक्सर ऐसी मुड़ी हुई होती है, तो वो लगता है हॉकी स्टिक ही है। अगला, एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम में हॉकी क्यों खेला जाता है? उत्तर, आज हॉकी के खेल में अत्याधुनिक तकनीक का व्यवहार ज़्यादा होने लगा है। एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम में इन तकनीकों का प्रयोग आसान होता है, खिलाड़ियों को घायल होने की संभावना भी कम हो जाती है। अगला है, आइए चर्चा करें। चलिए देखते हैं चर्चा करना है, क्या चर्चा करना भाई साहब समझते हैं। प्रश्न है तीसरा, 1928 से 1956 तक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारतीय हॉकी टीम के दबदबे को कैसे स्पष्ट किया जा सकता है? उत्तर देखिए, अठारह सौ पचासी टू छियासी में भारत का पहला हॉकी क्लब कलकत्ता में बना। धीरे धीरे इसका विस्तार बम्बई, बिहार, उड़ीसा, दिल्ली आदि प्रांत का मतलब राज्य होता है, आदि प्रांतों में हुआ। 1928 में एम्स्टर्डम ओलंपिक ने भारत ने पहला स्वर्ण पदक जीता। 1928 से 1956 तक भारत ने हॉकी के लगातार छः ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतकर पूरी दुनिया में अपनी धाक जमा दी। इस दौरान लगातार 24 मैचों में वह विजयी रहा, जिसमें से 178 गोल दागे, जबकि विपक्षी टीम मात्र सात गोल ही दाग सकी। पुनः मैक्सिको ओलंपिक 1968 तक दो और स्वर्ण पदक हासिल किया। इस तरह से भारतीय हॉकी टीम के दबदबे को स्पष्ट किया जाता है। चौथा प्रश्न है, मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर क्यों कहा जाता है? और ये भी भी आई प्रश्न है दोस्तों, ये मेरे प्यारे बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है, क्योंकि ये इससे कई बार सवाल आते हैं। उत्तर देखिए, भारतीय हॉकी के टीम को अंतर्राष्ट्रीय सम्मान दिलाने में मेजर ध्यानचंद का सराहनीय योगदान रहा। ओलंपिक में भारत सर्वाधिक गोल उन्हीं के नाम रही थी। जर्मन तानाशाह हिटलर भी उसकी प्रतिभा के कायल थे। आप लोग हिटलर को जानते हैं ना, हिटलर हिटलर एक नाज़ी था। हिटलर की विचारधारा के बारे में आप लोग पढ़िएगा। हिटलर भी उसकी प्रतिभा के कायल थे। उनकी अगुवाई में ओलंपिक, कॉमनवेल्थ, एशिया कप में भारतीय हॉकी ने अभूतपूर्व सफलता पाई। इसी वजह से उन्हें हॉकी का जादूगर कहा जाता था। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका कहा जाता है ना, कहा जाता था। अगला प्रश्न है फाइव, आपके अनुसार बारियातू हॉकी सेंटर को इतनी सफलता क्यों प्राप्त हुई? यानी कि जो बारियातू में हॉकी सेंटर था वो इतना आगे कैसे निकला था? उत्तर देखिए, झारखंड में हॉकी की शुरुआत फादर जेसी ह्यूतुली के विशेष योगदान से हुई है। इनके पुत्र एडवर्ड हिवटली ने पहली हॉकी टीम बनाई। वे रांची के बारियातू के विशेष थे। इनके प्रयास से माली, बावर्ची, बढ़ई, धोबी आदि इनके टीम में शामिल हो गए। खिलाड़ियों ने अपनी लगन, मेहनत व इच्छा शक्ति के बल में राष्ट्रीय पहचान बनाई। इस सेंटर ने देश को डॉक्टर से ज़्यादा राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महिला हॉकी खिलाड़ी दिए। अगला प्रश्न है छठा, महिला हॉकी में जनजातीय युवतियों का वर्चस्व क्यों है? यानी कि महिला हॉकी जब बने थे, महिला हॉकी प्लेयर का टीम बना था, तो उसमें जनजातीय लोग यानी कि जैसे एससी या एसटी लोग जो होते हैं उनका वर्चस्व है वो फेमस है, कैसे? चलिए देखते हैं। उत्तर, जनजातीय युवतियाँ शारीरिक रूप से मजबूत और प्रतिभा की धनी होती हैं। राज्य खेल परिषद और भारतीय खेल प्राधिकरण साई के संयुक्त प्रयास से प्रतिभाओं को तलाशने की योजना बनाई गई। अच्छे खेल प्रशिक्षकों के कठिन, यहाँ पे कठिन ना, कठिन परिश्रम और जनजातियों को नैसर्गिक प्रतिभा के कारण महिला हॉकी में जनजातीय युवतियाँ का वर्चस्व है। महिलाएं क्या होती थी, जो जनजातीय महिला होती है वो काफ़ी शारीरिक रूप से और प्रतिभा भी वो उनके पास कूट कूट कर भरा होता है, इसके कारण उनका वर्चस्व ज़्यादा है। इस तरह से आपका चैप्टर नंबर 11 का दी एंड होता है। और आपको एक चीज़ बता दें कि आपका टोटल चैप्टर history का कंप्लीट करवाया जा चुका है, class 8 history कंप्लीट हो चुका है। चैनल के अंदर आप जाइएगा, वहाँ पे history class 8 के नाम से प्लेलिस्ट बना हुआ है और वहाँ सारे चैप्टर कंप्लीटेड हैं। आप चाहें तो वहाँ जा कर के सारे वीडियो देख सकते हैं। और जो लोग हमारे अभी तक इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें और जो भी इसके अंदर आपको डाउट रही होगी उसको आप कंप्लीट करेंगे, डाउट भेजेंगे ताकि हम उस डाउट को आपको सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। और आपको इसके आगे ज्योग्राफी और पॉलिटी का भी वीडियोज़ मिल जाएंगे। सो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय।